नमस्कार। ज्ञान विज्ञान एवं रचनात्मकता के संसार shabdsaurabham यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। प्रस्तुत है दर्शन का सारात्मक अंश। वेदांत में अधिकारी का लक्षण बताने के बाद कहा गया था कि अधिकारी को ही गुरु परम तत्व का ज्ञान देते हैं और जो अधिकारी नहीं होता उसे ज्ञान नहीं दिया जाता है। अर्थात ज्ञान करने के लिए आपका अधिकारी होना आवश्यक है। अब प्रश्न आता है कि गुरु परम तत्व का ज्ञान देते कैसे हैं? तो इस पर कहते हैं कि गुरु अध्यारोप और अपवाद न्याय से ज्ञान देते हैं। प्रश्न होता है कि अध्यारोप किसे कहते हैं? तो अध्यारोप वस्तु पर अवस्तु का आरोप करने को कहते हैं। अर्थात वास्तविकता को न जानकर उस पर अवास्तविकता का ज्ञान हो जाना ही अध्यारोप है। अब प्रश्न होता है कि वास्तविकता क्या है और अवास्तविकता क्या है, अर्थात वस्तु क्या है और अवस्तु क्या है। तो इस पर कहते हैं कि जो सत्य है, सत्य उसे कहते हैं जो कभी भी बदलता नहीं है, जो त्रिकालाबाधित होता है, किसी भी काल में उसका नाश नहीं होता, उसको सत्य कहते हैं। तो ऐसी वस्तु और सत्य केवल आत्मा और ब्रह्म है। और अवस्तु क्या है? तो अवस्तु है झूठ, असत्य। तो वह क्या है? तो कहते हैं असत्य वह है जो वर्तमान में आपको प्रतीत हो रही हो लेकिन बाद में उसका नाश हो जाए। तो ऐसी वस्तु कौन सी है? तो कहते हैं सत्य के अतिरिक्त जितना कुछ है असत्य, वह अज्ञानादि सब कुछ अवस्तु है। जितना भी जड़ पदार्थ दिख रहा है वो सब कुछ अवस्तु है। अब प्रश्न होता है कि आखिरकार वास्तविकता पर अवास्तविकता का ज्ञान कैसे होता है? कोई कारण तो होगा जिसकी वजह से वास्तविकता पर अवास्तविकता का ज्ञान होता है। तो इस पर कहते हैं कि यह वास्तविकता पर अवास्तविकता का ज्ञान अज्ञान के कारण होता है। प्रश्न होता है कि अज्ञान कैसे करता है? तो इस पर कहते हैं कि अज्ञान की दो शक्तियां हैं, आवरण शक्ति और विक्षेप शक्ति। अज्ञान की आवरण शक्ति वास्तविकता को ढकती है, अर्थात अज्ञान अपनी आवरण शक्ति के द्वारा जो सत्य है उस सत्य को ढकता है, और विक्षेप शक्ति उस ढकी हुई वस्तु पर अन्य का सृजन करता है, जिसे कहते हैं अज्ञान अवास्तविकता सृष्टि संसार। यह सृजन होता कैसे है? अर्थात अज्ञान की विक्षेप शक्ति ब्रह्म रूप वस्तु पर अवस्तु का सृजन, संसार का सृजन कैसे करती है, यह प्रश्न है। तो आज यही आपको सूक्ष्म ढंग से समझाया जाएगा। इसके अधिक ज्ञान के लिए और शब्द सह ज्ञान करने के लिए आपको हमारे वेदान्तसार के अन्य वीडियो का अध्ययन करना चाहिए। यहाँ आपको सार रूप में बताया जा रहा है। तो आइए चलते हैं। तो अज्ञान त्रिगुणात्मक है, यह कहा जा चुका है। तो त्रिगुणात्मक जो अज्ञान है वह तमो प्रधान विक्षेप शक्ति के द्वारा आकाश को उत्पन्न करती है। आकाश से वायु उत्पन्न होता है, वायु से अग्नि, अग्नि से जल और जल से पृथ्वी की उत्पत्ति होती है। अब तमः प्रधान विक्षेप शक्ति से ही आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है। अतः इन आकाशादियों में भी तमोगुण की प्रधानता है। यह तमोगुण की प्रधानता इसलिए मानी गई है क्योंकि आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी ये जड़ हैं। जड़ की अधिकता के कारण इनको तमोगुण प्रधान वाले विक्षेप शक्ति से उत्पन्न माना गया है। तो क्या इन आकाशादियों में सत्व और रज नहीं है? तो कहते हैं कि महोदय सत्व और रज भी हैं। तमोगुण की प्रधानता से युक्त विक्षेप शक्ति का तात्पर्य है कि उसमें सत्व और रज है किंतु अप्रधान रूप से, अर्थात कम है। विक्षेप शक्ति में तम की प्रधानता से तात्पर्य यह है कि तम अधिक है और सत्व रज कम है। तो आकाश, वायु, अग्नि, जल में भी सत्व और रज भी उत्पन्न होते हैं तमोगुण प्रधान विक्षेप शक्ति से, किंतु सत्व की मात्रा कम होती है और रज की मात्रा भी कम होती है। तो ये हुआ विक्षेप शक्ति युक्त अज्ञान से आकाश आदि की उत्पत्ति। इन आकाशादियों को ही अपंचीकृत भूत और सूक्ष्म भूत कहा जाता है। चूंकि इन आकाशादियों में शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध इनकी भी उत्पत्ति होती है, इसलिए इन्हें तन्मात्रा भी कहा जाता है। यद्यपि वेदान्तसार में पंक्ति सह यह तथ्य प्रकाश में नहीं आया है, किंतु टीकाकारों ने यह तात्पर्य लिखा है कि इनको तन्मात्रा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन आकाशादियों में शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध की उत्पत्ति होती है, इसीलिए अन्य दर्शनों में शब्दादियों को तन्मात्राएं कहा जाता है, यह समझ लेना चाहिए। अब इन आकाशादियों से सूक्ष्म शरीर की उत्पत्ति होती है। यह सूक्ष्म शरीर सत्रह अवयवों वाला है। वह सत्रह अवयव हैं: पांच ज्ञानेंद्रियां, दो बुद्धि और मन सात, पांच कर्मेंद्रियां बारह और पांच वायु। इस तरह से सत्रह अवयव हैं। ये अवयव उत्पन्न कैसे होते हैं? तो इस पर कहते हैं कि आकाशादि अपंचीकृत भूतों के सात्विक अंश से अलग अलग ज्ञानेंद्रियों की उत्पत्ति होती है। अर्थात सात्विक अंश वाले आकाश से श्रोत्र की उत्पत्ति होती है, सात्विक अंश वाले वायु से त्वचा की उत्पत्ति होती है, सात्विक अंश वाली अग्नि से चक्षु की उत्पत्ति होती है, सात्विक अंश वाले जल से जिह्वा की उत्पत्ति होती है और सात्विक अंश वाली पृथ्वी से घ्राण अर्थात नाक की उत्पत्ति होती है। इसी प्रकार इन आकाशादियों के मिश्रण से बुद्धि और मन की उत्पत्ति होती है। अर्थात सात्विक अंश वाले वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी के मेल से बुद्धि उत्पन्न होती है। इसी प्रकार सात्विक अंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी से मन की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार सात्विक अंश से ही ज्ञानेंद्रियों की और बुद्धि और मन की उत्पत्ति होती है। सात्विक अंश से क्यों माना गया है? देखिए, सात्विक सत्व का धर्म होता है ज्ञान से, तो ये ज्ञानेंद्रियां और बुद्धिमन ज्ञान का कार्य करती हैं, इसलिए इन्हें सात्विक अंश से उत्पन्न माना गया है। इसी प्रकार कर्मेंद्रियों की उत्पत्ति कैसे होती है, तो इस पर कहते हैं कि आकाशादियों के रजोंश से पृथक पृथक कर्मेंद्रियों की उत्पत्ति होती है। अर्थात रजोंश वाले आकाश से वाक अर्थात वाणी की उत्पत्ति होती है, रजोंश वाले वायु से पाणी अर्थात हाथ की उत्पत्ति होती है, रजोंश वाले अग्नि से पाद अर्थात पैर की उत्पत्ति होती है, रजोंश वाले जल से पायु अर्थात गुदा द्वार की उत्पत्ति होती है और रजोंश वाली पृथ्वी से उपस्थ अर्थात लिंग जननेंद्रिय की उत्पत्ति होती है। इसी प्रकार पंचवायुओं की उत्पत्ति कैसे होती है, तो इस पर कहते हैं कि आकाशादि के रजोंश से, रजोंश अथवा रजोंश वाले आकाशादियों के सम्मिश्रण से प्राणादि वायुओं की उत्पत्ति होती है। अर्थात रजोंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी के सम्मिश्रण से प्राणवायु की उत्पत्ति होती है। रजोंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी के मिश्रण से अपान वायु की उत्पत्ति होती है। रजोंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी के मेल से व्यान वायु की उत्पत्ति होती है। रजोंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी के मिलन से उदान वायु उत्पन्न होती है। इसी प्रकार रजोंश वाले आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी से समान वायु की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार ये सत्रह अवयवों वाला जो शरीर है उसे सूक्ष्म शरीर कहते हैं, लिंग शरीर भी कहते हैं और स्थूल भूत भी कहते हैं। तो इस प्रकार से आपने जाना सृष्टि की उत्पत्ति, यह सृष्टि भी सूक्ष्म शरीर की उत्पत्ति के अंतर्गत आती है। आशा है यह वीडियो आपके लिए उपकारी रहा होगा। इसी प्रकार के सारात्मक और व्याख्यानात्मक शास्त्रीय ग्रंथों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। इसी प्रकार का ज्ञान आपके लिए हम यथाशक्ति, यथा योग्यता, यथा समय लाते रहेंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार।